Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 15th of August 2021। सबसे पहले आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारे seventy fifth of fifth year of our independence. ठीक है, तो सबसे पहले देख लेते हैं Indian Express की आज की जो न्यूज़ है उनके बारे में, और फिर उसके बाद में उनको डिटेल में Discuss करेंगे। फ्रंट पेज पे हम न्यूज़ जो Discuss करने वाले हैं वो ये कि अब 15 अगस्त को अब से अब से पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे के तौर पे ऑब्जर्व करने की अभी अनाउंसमेंट की गई है और ये नोटिफिकेशन डिक्लेयर किया है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। तो ऐसे में एक तो ये रिमेम्बरेंस की बात हो गई, पर दूसरी तरफ ओपोजिशन जो है वो इस चीज़ को लेकर के ये कह रहा है कि ये एक डिवाइसिव पॉलिटिक्स है, जिसमें एक तरफ अभी इलेक्शन आने वाले हैं यूपी में, बोले तो इलेक्शन को ध्यान में रखते हुए किया गया है, और दूसरा पार्टीशन का जो हॉरर था उस चीज़ को आप रिमेंबर करना चाह रहे हो जो कि बहुत ही ज़्यादा दुखद रहेगा। तो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ के अलग अलग ओपिनियन है, पर एक दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है वो जानेंगे। इसके अलावा बॉम्बे हाई कोर्ट ने जो अभी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स आए थे ना, एथिक्स रूल्स टू 2021 के, तो उनमें कुछ ऐसे प्रोविजंस को अभी एक बार स्टे लगा दिया है जो कि freedom of speech and expression को सफोकेट करते हैं, मतलब एक बार रोकते हैं उनको रोकने के लिए। ठीक है, जानेंगे। इसके अलावा हम अगर आगे देखें तो कुछ न्यूज़ और देख लेते हैं। राजस्थान स्पेसिफिक न्यूज़ है, प्रेसिडेंट्स पुलिस मेडल और पुलिस मेडल से संबंधित, ये लास्ट में देखेंगे। इसके अलावा इकोनॉमी पेज से एक तो ये वाली न्यूज़ Discuss करेंगे जिसमें deal galore in energy storage techno tech, इसके पीछे वजह क्या है कि गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से जो ग्रीन पुश दिया है वो डील गैलोर का मतलब होता है, गैलोरिंग का मतलब होता है एक तरीके से अ प्लेंटी, that means बहुत ज़्यादा डील्स अभी साइन हो रही है एनर्जी स्टोरेज को लेकर के, क्योंकि गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से ग्रीन पुश दिया है ग्रीन इकोनॉमी की तरफ। ठीक है, एक तो ये जानेंगे। दूसरा कि एक आप यहाँ पर जो हमारे कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल जी, उन्होंने देखो बड़ी जो बिग बिजनेस फर्म्स हैं उनसे ये डिमांड की है कि आप एमएसएमईज को और स्टार्टअप्स को बैकअप दो, एक नेशनलिस्टिक रोल प्ले करो, क्योंकि छोटे स्टार्टअप अपनी तरफ से काम करते हैं और उनको टेक ओवर कर लिया जाता है किसी फॉरेन कंपनी के द्वारा। ठीक है, तो जानेंगे क्या बोलना चाह रहे थे यहाँ पर। इसके अलावा ओपिनियन वाले पेज से एक article हम Discuss करेंगे, that is spare a thought for the economy. P Chidambaram ji के द्वारा लिखा हुआ article है कि इकोनॉमी को हम आगे ले जाने की सोच भी रहे हैं तो क्या उसमें कमियां हैं वो बताएंगे। इसके आगे वर्ल्ड पेज हो गया, इसके अलावा स्पोर्ट्स पेज हो गया, इनकी हम समरी लेंगे। कुछ important न्यूज़ है, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं उनके बारे में। ठीक है, तो चलिए देखते हैं डिटेल में जो भी हमारे पास में न्यूज़ है उनको।
फर्स्ट न्यूज़ है, प्राइम मिनिस्टर ने कल अनाउंस किया कि अब से हम 15 अगस्त को पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे के तौर पे ऑब्जर्व करेंगे। ठीक है, तो इसमें ये तो आपको पता ही है कि 14 अगस्त को पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे भी आता है, तो उसी दिन इंडिया और पाकिस्तान का पार्टीशन माना जाता है। ठीक है, तो इसको एक पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे के तौर पे ऑब्जर्व करने की बात की जा रही है। साथ में इन्होंने ये भी कहा है कि जो स्ट्रगल और जो सेक्रीफाइसेस मिलियंस ऑफ पीपल ने की थी पार्टीशन के टाइम पे, जब बहुत सारे लोगों को माइग्रेट करके डिस्प्लेस होना पड़ा था, अपने घरों को छोड़ना पड़ा था, बहुत लोगों ने अपनी ज़िंदगियां खो दी थी, तो बोलो उनको हम कैसे भूल सकते हैं। इसी चीज़ को लेकर के उधर अपोजिशन पार्टीज़ ये कह रही हैं कि 15 अगस्त को पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे आता है, तो पाकिस्तान के इंडिपेंडेंस डे के दिन वैसे भी हमारे इधर से एक तरीके से स्टेटमेंट्स जाते हैं, उनको कंग्रेचुलेट किया जाता है। और दूसरी तरफ 22 मार्च को भी कंग्रेचुलेशंस बहुत दिए गए हैं अभी रीसेंट स्टेटमेंट के हिसाब से देखें, क्योंकि 22 मार्च को 1940 के दिन पार्टीशन रेजोल्यूशन पारित कर दिया था मुस्लिम लीग ने। ठीक है, जब हम मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ते हैं ना स्पेक्ट्रम या विपिन चंद्रा में, उसमें ये चीज़ दी हुई रहती है। तो मतलब 22 मार्च के दिन भी इंडियन प्राइम मिनिस्टर के ट्वीट्स हमने देखे और 14 अगस्त को भी कंग्रेचुलेटरी स्टेटमेंट दिए जाते हैं। तो बोलो उन चीज़ों से पता पड़ता है कि पाकिस्तान के लिए प्यार कितना है। खैर इस चीज़ इन चीज़ों को हम थोड़ा पॉलिटिकल पॉलिटिक्स से थोड़ा बाहर निकलें तो पॉइंट इतना सही है। एक तो 22 मार्च का दिन, मुस्लिम 22 मार्च 1940 को क्या हुआ था, मुस्लिम लीग ने पार्टीशन रेजोल्यूशन पारित किया पारित किया था। और 14 अगस्त को आपको पता ही है पाकिस्तान का इंडिपेंडेंस डे आता है। तो ये दो चीज़ें एक देखने वाली थी, बाकी तो देखो पॉलिटिक्स है जो हमारे बिल्कुल भी काम की नहीं है। फिर एक छोटी सी न्यूज़ है, that is कि high court, Bombay high court ने सेलेक्टेड क्लॉज, देखो एक रूल 9 जो है इन जो ये अभी information technology guidelines for intermediaries and digital media ethics code rules 2021, इसमें बोला क्लॉज 9 है ना, वो फ्रीडम जो हमारा right to freedom of speech and expression है, बोलो उसको वायलेट करता है। एक बार अगर इन इन रूल्स को अगर आप रीड आउट करो तो यूँ लगता है कि वाकई में कॉन्स्टिट्यूशन में जो एथोज हैं, कॉन्स्टिट्यूशन के जो प्रिंसिपल्स हैं, उनको ये वायलेट कर रहे हैं। ठीक है, अब ये जो पिटिशन लगाई गई थी, ये देखो अभी बहुत सारे जर्नलिस्ट हैं, बहुत सारे जर्नल्स हैं, एडिटर हैं, राइटर्स हैं, पब्लिशर्स हैं, उनके खिलाफ में कार्रवाई की जा रही है back to back in rules के बेसिस पे। तो उन्होंने ये पिटिशन लगाई कि आप एक बार रिव्यू करो। ठीक है, और ये जो क्लॉज हैं बेसिकली एक क्लॉज नहीं, लगभग 3 क्लॉजेस के ऊपर ऑब्जेक्शन किया गया, जिसमें एक तो रूल नंबर 9 जो क्लॉज 9 है इन 2021 के जो रूल्स आए हैं IT rules, इनमें एक है रूल नंबर 16, उसमें भी ऑब्जेक्शन किया गया है, पर एक रूल नंबर 14 इसमें भी ऑब्जेक्शन किया गया है। वैसे जो अभी स्टे लगाया गया है ना इस पर्टिकुलर वर्डिक्ट में, ठीक है, जो अभी बॉम्बे हाई कोर्ट ने दिया है, उसमें सीधा सा ये कहा गया है कि जो क्लॉज 9 सब क्लॉज 1 है ना, वो सीधा ये कहता है कि पब्लिशर जो है वो एथिक्स कोड को ऑब्जर्व करके ही कुछ अब, कुछ भी न्यूज़ या कोई भी स्टेटमेंट पब्लिश कर पाएगा। एक तो क्लॉज 9(1 ये कहता है, और उसी क्लॉज 9 का क्लॉज सब क्लॉज 3 है ना, वो कहता है कि 3 टीयर स्ट्रक्चर आपको क्रिएट करनी होगी और उसमें जो कोड ऑफ एथिक्स है उसके साथ में अडेरेंस, मतलब उनके साथ में आपको फॉलो करने पड़ेंगे उन रूल्स को। अब उसमें देखो 3 लेवल की जो स्ट्रक्चर क्रिएट की जाएगी ना एथिक्स कोड को इंप्लीमेंट करने के लिए, जिसमें एक तो होगा self regulation by the publisher, कि जो भी पब्लिश करने वाली हाउस है, जो भी आप कह सकते हो राइटर है या फिर एडिटर है, तो उनको अपने खुद के लेवल के ऊपर ही रेगुलेशन रखना पड़ेगा इन कोड्स के हिसाब से, जो ये IT rules हैं उनके हिसाब से। दूसरा, self regulation by self regulating bodies of the publishers, मतलब बहुत सारे पब्लिशर्स मिलकर के और फिर बाद में न्यूज़ कंटेंट को रेगुलेट करेंगे, दूसरा लेवल हो गया। और तीसरा फिर बाद में ओवरसाइट किया जाएगा सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये 3 लेवल की, एक तरीके से 3 फिल्टर्स को क्रॉस करने के बाद में फिर न्यूज़ है वो प्रिंट होगी। तो ऐसे में तो बहुत मुश्किलें हो जाएगी। क्या वाकई में जो right to freedom of speech and expression यहाँ पे स्पेयर में है, सेव हो रहा है? बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि इस तरीके से यहाँ पर थर्ड जो अप्रूवल है वो तो सेंट्रल गवर्नमेंट देगी। तो ये तो एक चीज़ तरी, एक तरीके से डिक्टेटरशिप हो गई। तो यही बात बोली गई कि ये जो क्लॉज 9 है, ये रूल 9 है इस आई, IT rule 2021 का, वो हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन का फंडामेंटल राइट्स के अंडर में जो article 9 clause 1 sub clause A है उसका वायलेशन करता है। इसके अलावा यहाँ पर बॉम्बे हाई कोर्ट ने यह भी कहा कि आपके पास में ऑलरेडी ऐसी इंस्टीट्यूशंस अवेलेबल हैं, उनके उनको यूज़ किया जा सकता है, जिसमें एक तो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया आपके पास में अवेलेबल है, और दूसरा आपके पास में यहाँ पर देख सकते हो press council of India act है, और दूसरा केबल टीवी एक्ट आपके पास में अवेलेबल है। तो इन एक्ट्स में भी आप इसी तरीके के प्रोविजन क्यों नहीं कर देते फिर, ठीक है। बाकी जो दो क्लॉज थे रूल 14 और रूल 16, इनके लिए देखो बेंच ने अपनी तरफ से अभी कहा है कि अभी कोई इमीडिएट अर्जेंसी की ज़रूरत नहीं है कि जिसमें हम कोई एक्शन ले या फिर यहाँ पर इनको रोका जाए, ठीक है। क्योंकि इनमें जो रूल 14 है ना, वो तो ये कहता है कि इंटर डिपार्टमेंटल कमिटीज़ जो है वो स्टैब्लिश करनी पड़ेगी, तो बोलो उसके लिए अभी तक कोई लॉज या फिर कुछ भी गाइडलाइंस आई नहीं है, तो ऐसे में रूल 14 के लिए आप एक बार रुको, इसको तो हम स्टे नहीं लगाएंगे। सेम चीज़ रूल 16 के लिए कहा, जिसमें परी materia, that means on the same subject, आप कंटेंट तैयार कर रहे हो, कोई भी एक पब्लिशर तैयार कर रहा है, दूसरा पब्लिशर तैयार कर रहा है, तो दोनों में क्या एक सेम सिमिलैरिटी है, उसको रेगुलेट करने के लिए रूल 16 है। तो बोलो उसके लिए भी अभी आपको इतनी ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। पर हाँ, जो रूल 9 है ना, वो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, उसको स्टे कर दिया यहाँ पर बॉम्बे हाई कोर्ट ने। अब देखो आगे क्या बात बनती है वो टाइम बताएगा, ठीक है। और देखो वैसे तो हमें पता ही है कि मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रॉनिक्स ने अपनी तरफ से ये जब लॉज इंप्लीमेंट करने की बात की थी, ठीक है, फरवरी में ही ये लॉज आ गए थे एक तरीके से इंडिकेशन में कि हाँ जी अब इनको इम्प्लीमेंट करना शुरू कर दो, एथिक्स कोड को फॉलो करना शुरू कर दो। पर उसके बाद में अल्टीमेटली फिर 26 मई को आकर के ये एप्लीकेशन में आते हैं। तब तब तक बहुत सारे जो सोशल मीडिया इंटरमीडियरीज हैं, ठीक है, उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं किया बेसिकली। तो उसके बाद में आपको पता है केसेस कितने सारे आने लग गए थे जिसमें बहुत सारे प्रोविजंस थे। देखो फरवरी में ये बोल दिया गया था, फिर मई में इम्प्लीमेंट करवा दिया गया इन गाइडलाइंस को, जिसमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को grievance redressal officer, compliance mechanism, ये सारी चीज़ें फॉलो करने के लिए बोला था। एक रेजिडेंट ग्रीवेंस ऑफिसर अपॉइंट करने के लिए बोला गया था। इसके अलावा एक ये भी कहा था कि जो भी ग्रीवेंसेज आ रही हैं उनको आपने कैसे टैकल किया, इसके लिए मंथली रिपोर्ट भी देनी पड़ेगी ministry of electronics and information technology को टाइमली बेसिस पे। ठीक है, तो इस लॉ को देखो बहुत सारे एडवोकेट्स और या जो भी मीडिया हाउसेज हैं उनके द्वारा ड्रैकोनियन सेंसरिंग बोला जा रहा है कि बोला कि आप रेगुलेट कर रहे हो फ्री स्पीच का जो एक हमारा फंडामेंटल राइट है डेमोक्रेसी में वो। ठीक है, तो मेन चीज़ें जो थी वो हमने देख ली, बाकी तो यही था। आगे चलते हैं, अब हम आ गए इकोनॉमी पेज पे, जहां पर जो article है वो है deal galore in energy storage tech as investors see gold in government's green push. कि गवर्नमेंट ने जैसे ही ग्रीन इकोनॉमी की तरफ अपनी तरफ से बूस्ट करना शुरू किया है, तब से एनर्जी स्टोरेज वाला जो सेगमेंट है ना, उसमें बड़ी बड़ी टेक्नोलॉजी कंपनीज जो हैं वो लगातार डील्स कर रही हैं, डील्स बढ़ती चली जा रही है। देखो मुद्दा क्या है, वो है हम जैसे जैसे इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर डिपेंडेंट हमारी इकोनॉमी को बढ़ाना चाह रहे हैं, तो वैसे वैसे हमें एक तो चैलेंज क्या जाता है स्टोरेज का। अब स्टोरेज में भी एक ऑप्शन तो ये आता है कि लिथियम आयन बैटरीज हम यूज़ करें, पर लिथियम आयन बैटरीज के लिए जो रॉ मटेरियल रिक्वायर्ड है वो इंडिया में बहुत कम क्वांटिटी में अवेलेबल है, हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। तो उसके ऑल्टरनेट के तौर पे ऑप्शंस निकाले जा रहे हैं, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन एक तो क्या निकल के आ रहा है, ग्रिड स्केल स्टेशनरी स्टोरेज। जिस तरीके से बड़े बड़े ये जो ग्रिड सबस्टेशंस होते हैं ना, जो पावर हाउस जिनको हम बोलते हैं, वहाँ उस स्केल के ऊपर बड़ी बड़ी बैटरीज को एक साथ इंस्टॉल कर दिया जाए किसी एक लोकेशन पर। जैसे यहाँ पर लेह लद्दाख का एक एग्जाम्पल आएगा, यहाँ पर आप देखो लेह लद्दाख वाले रीजन की, कि बोलो वहाँ पर तेरह तेरह गीगा वॉट आवर का एक ग्रिड स्केल का हम बैटरी स्टोरेज क्रिएट कर दें, उससे क्या हो जाएगा कि इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई कंटिन्यूअस बनती रहे और इलेक्ट्रिसिटी को हम स्टोर कर लें। तो ये एक ऑल्टरनेटिव निकाला जा रहा है किसके लिए, लिथियम आयन बैटरी के लिए। इसके लिए देखो रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने अपनी एक यूनिट जो है वो अनाउंस भी की है 50 मिलियन डॉलर के इन्वेस्टमेंट के बेसिस पे। इसमें आप देखोगे USA based energy storage startup ये आम्ब्री करके यूएसए का एनर्जी स्टोरेज स्टार्टअप है ना, वो रिलायंस के साथ में मिलकर के अब ये काम करेगा।
अब आप देख सकते हो इसके लिए पॉसिबल एक रीज़न क्या है। सबसे मेन चीज़ तो क्या, सेंट्रल गवर्नमेंट लगातार क्या कर रही है कि इलेक्ट्रिसिटी के बेस्ड ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप कर रही है। तो ऐसे में लार्ज बैटरी स्टोरेज सिस्टम की तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट का जो पुश है वो इन डील्स को और ज़्यादा इंक्रीज कर रहा है, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हो कि अगर टाटा पावर की बात करें तो वो भी अपनी तरफ से उन्होंने भी अनाउंस किया है कि इंडिया का first large scale 50 megawatt hour battery storage system है ना, वो ले के अंदर लोकेट करने वाला है, ले के अंदर वो प्लांट लगाएंगे, जिसमें फोटोवोल्टाइक पैन प्लांट जो होता है ना, जो इस तरीके सोलर पैनल जो लगे रहते हैं इस तरीके के आपने देखे होंगे बहुत से, ये देखो, ओके। इनके साथ साथ में बोला बैटरी स्टोरेज की फैसिलिटी भी वहां पर डेवलप कर दी जाएगी। तो ये चीज़ होगी जिसमें स्विस फर्म है एक एनर्जी वॉल्ट करके, उसके साथ मिलके काम कर रहा है टाटा पावर। रिलायंस और टाटा ने अपना खोल दिया अपना। इसके अलावा इसमें ये जो एनर्जी वॉल्ट है ना, स्विस फर्म एनर्जी वॉल्ट, ये काम करती है traditional gravity based pump hydro project system के एक मॉडल के ऊपर। देखो नॉर्मली क्या होता है, मैं आपको एक यहाँ पर एग्जांपल बता रहे हैं कि हम जब भी कोई वाटर मतलब इलेक्ट्रिसिटी स्टोरेज की बात करें ना, तो नॉर्मली हाइट्स के ऊपर पानी इकट्ठा कर लिया जाता है। जैसे मान लो ये माउंटेनस रीजन है, यहाँ पर एक डैम बना दिया और डैम में आपने यहाँ पर पानी इकट्ठा कर लिया बहुत सारा, और वो पानी किस लिए इकट्ठा किया है कि जब भी इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड हाई होगी उस टाइम पर इस पानी को थोड़ा थोड़ा रिलीज करके आप टरबाइन रोटेट कर दोगे और उससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर लोगे, तो शॉर्टेज जो भी आ रही है इलेक्ट्रिसिटी की उसको फुलफिल कर दोगे। तो ये तो काम हो गया शॉर्टेज के टाइम पे। अब मान लो कभी सीजन ऐसा भी तो आता है ना, उस टाइम पर हमारे पास में एनर्जी अवेलेबिलिटी एक्सेस में होती है। जैसे गर्मियों में हमें ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, हम बिजली ज़्यादा कंज्यूम करते हैं, चाहे कूलर चलाएं, चाहे पंखे चलाएं, चाहे एसी चलाएं, ठीक है। तो ऐसे में गर्मियों में तो क्या होती है, एनर्जी रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, जबकि विंटर सर्दियों में क्या होता है, हमारे पास में एनर्जी एक्सेस में बच जाती है। तो जो सर्दियों वाली एनर्जी है ना एक्स्ट्रा, उसका यूज़ करके जो नीचे पानी है, मान लो यहाँ पर बड़ा कोई एक वाटर स्टोरेज एरिया है, तो वहाँ से पानी हम पंप अप करके इस बड़े ऊपर वाले रिजर्वायर में फिल कर देंगे, ठीक है। तो एनर्जी एक्सेस थी वो यूज़ हो गई। अब जैसे ही गर्मियाँ आएंगी और एनर्जी की डिमांड बढ़ेगी तो जो ऑलरेडी चल रही है वो तो सप्लाई दे देंगे, पर एक्स्ट्रा में इलेक्ट्रिसिटी और प्रोड्यूस की जा सकती है। तो ये चीज़ हो जाती है किस लिए, इसको बोला जाता है पंप्ड हाइड्रो हाइड्रो प्रोजेक्ट, ठीक है। तो इसमें देखो जो पानी है उसकी पोटेंशियल, that means आप जानते हो पोटेंशियल एनर्जी और एक काइनेटिक एनर्जी, इन दोनों को आप यूज कर सकते हो, ठीक है। अब आप देखो इसी मेथड को आप अप्लाई करो दूसरे कॉन्सेप्ट में। यहां पर तो क्या यूज किया हमने, लगभग लगभग पानी पानी का काम था। स्व, जो स्वदेश मूवी है शाहरुख खान वाली, वो आपको याद आ गई होगी, ठीक है। उसमें इसी तरीके से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस की जाती है, राइट। तो ऐसे में 95% वर्ल्ड की जो एनर्जी स्टोरेज है ना, वो देखो सारी की सारी पंप्ड हाइड्रो टेक्नोलॉजी बेसिस पे ही आती है। और इसी पंप्ड हाइड्रो टेक्नोलॉजी को यहाँ पर एक्सप्लेन किया हुआ जो मैं आपको बता चुका हूँ। बोलो उसी को ये जो स्विस मतलब स्विट्जरलैंड की ये जो एनर्जी वॉल्ट कंपनी है ना, इसने एक नए कॉन्सेप्ट में तैयार कर दिया और उसमें क्या यूज़ किया गया, ग्रेविटी। ग्रेविटी कैसे यूज़ की वो देखो आप। अब जिस तरीके से यहाँ पर पानी चढ़ाया गया ना, उसी तरीके से ये जो एनर्जी वॉल्ट कंपनी है ना, इसने क्या मॉडल तैयार किया है कि हैवी वेट्स को, क्रेन्स को वायर्स के थ्रू अपलिफ्ट किया जाएगा। जैसे टरबाइन क्या होता है आपको पता ही है कि टरबाइन एक तरीके से रोटेट होने वाली मशीन है, जो रोटेट होती है तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करती है आउटकम आउटपुट के तौर पे। सेम चीज़ आप देखो, इस टरबाइन को रोटेट करने के लिए आप पानी की बजाय यहाँ पर इस पर पुलीज फिक्स कर दो, वायर फिक्स कर दिया आपने, ठीक है। अब आपने पहले जब आपके पास में इलेक्ट्रिसिटी या एनर्जी एक्सेस में अवेलेबल है, जैसे विंटर्स की बात कर रहा हूँ, जब आपके पास में एनर्जी एक्सेस में अवेलेबल है तो उस टाइम पर तो क्या करते हो, बड़े-बड़े हैवी वेट्स को आप हाइट्स तक ले जाते हो और वहां पर फिक्स कर देते हो, ठीक है, क्योंकि उसमें भी तो एनर्जी रिक्वायरमेंट होती है। हाइट्स तक ले गए, फिक्स कर दिया, चलो ठीक है। अब गर्मी आई, गर्मियाँ आते ही आप क्या किया, ये जो लिफ्टेड वेट है ना, इसको आपने रिलीज कर दिया धीरे धीरे। अब ये लिफ्टेड वेट जैसे जैसे नीचे आएगा वैसे वैसे ये पुलीज रोटेट करेगी कि नहीं, आपने फिक्स कर दिया इसके साथ में वायरिंग को, इससे क्या हो जाएगा, ये टरबाइन रोटेट करेगा, इससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो जाएगी। तो पानी के बजाय आप केवल और केवल ग्रेविटी बेस्ड स्टोरेज सिस्टम पे काम कर दिया। और ये कंपनी 2017 से काम भी कर रही है और इटली में प्रोजेक्ट के ऊपर एक पे काम भी चल रहा है। तो बोलो सेम चीज़ के ऊपर इंडिया में भी एनर्जी स्टोरेज के लिए किया जा सकता है। देखो एनर्जी है क्या आपको पता ही है, काम करने की क्षमता, the capability to work, simple सी बात है। तो वही चीज़ यहाँ पर इंश्योर करने की बात की जा रही है, ठीक है। इसके अलावा आप देख सकते हो अमारा राजा बैटरीज, ये भी देखो इंडिया की लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरर है, ठीक है, ऑटोमोटिव बैटरीज प्रोड्यूस करने में। वो भी लगातार लॉग नाइन करके एक स्टार्टअप है उसके साथ मिलकर के काम कर रही है, जिसमें रैपिड चार्जिंग बैटरी पैक्स तैयार किए जाएंगे जो टू और थ्री व्हीलर व्हीकल्स हैं, इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो आने वाले हैं वो इनके इसके लिए जो काम है, मतलब जो मेन कहते हैं ना हम रॉ मटेरियल, वो बेसिकली ये डिपेंडेंट किस पे है, ये एल्यूमिनियम फ्यूल सेल टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है ये, ठीक है, जो कि लंबे समय तक इलेक्ट्रिक मोबिलिटी इंश्योर कर सके। सिमिलरली यहाँ पर आगे आप देख सकते हो रिलायंस इंडिया लिमिटेड का जो काम है वो एम्ब्री के साथ में जो लद्दाख में लगेगा वो हम ऑलरेडी देख ही चुके हैं। इसके अलावा एक सेगमेंट और आ रहा है वो मैं आपको और बता देता हूँ, वो और आपको समझ में आ जाएगा तो ठीक रहेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो, एक सेकंड आप रुकिए। हम्म, ये आम्बरी ना यूएसए की एनर्जी कंपनी, ये क्या है, लिक्विड मेटल बैटरी के बेस पे काम करती है, जिसमें क्या होगा, लिक्विड मेटल बैटरी होगी। जैसे नॉर्मली आपने, अब तो चलो आपके फ़ोन्स में तो क्या होती है, सॉलिड बैटरीज आती हैं। कभी आपने देखी हो ये जो आ, आ, कार्स में, ट्रक्स में जो बैटरी लगती है उसमें एसिड वाटर, डिस्टिल वाटर ये डालते रहते हैं, ठीक है। तो अभी कभी आपने नोटिस किया होगा। सेम चीज़ इसमें यहाँ पर आमरी जो है वो इसी तरीके की बैटरीज को प्रोड्यूस करती है, पर वो होती क्या है, मेटल फॉर्म में होता है वो लिक्विड जो होता है, ठीक है। अब उसमें एक तो होता है देखो एनोड, एक रोड तो होती है एनोड की, एक रोड होती है कैथोड की, और बीच में लिक्विड भरा जाता है जिसको इलेक्ट्रोलाइट बोला जाता है। तो एनोड जो है ना, जो प्लस होता है, प्लस साइन, कभी बैटरी पे आप देखोगे तो प्लस लिखा हुआ मिलेगा आपको, ठीक है। प्लस जो होगा वो तो देखो लिक्विड कैल्शियम अलॉय होगा। दूसरा जो इलेक्ट्रोलाइट जो लिक्विड फिल किया जाएगा वो एक तरीके से आप देख सकते हो मोल्टन सॉल्ट इलेक्ट्रोलाइट होगा, ठीक है। और तीसरी चीज होती है सेकंड प्लेट जिसको बोलते हैं कैथोड, जिसके ऊपर नेगेटिव लिखा रहता है, वो होगी सॉलिड पार्टिकल्स होंगे किसके, एंटीमनी के, ठीक है। तो ये अपने आप एक low cost material alternative available हो जाएगा। ये बड़े बड़े जो स्टोरेज की फैसिलिटी की बात कर रहे हैं हम, grid scale stationary storage application के लिए बड़ी बड़ी बैटरीज एक साथ स्टोर कर दो, क्योंकि लद्दाख में हमारे पास में स्पेस तो है ही, तो क्यों ना वहाँ पर हम स्टोरेज के लिए फैसिलिटी अवेल करा दें। तो उस चीज़ के लिए हमारे यहाँ पर लिथियम आयन बैटरीज का एक ऑल्टरनेटिव मिल गया। तो ये है पूरा सिस्टम। तो इस पर देखो बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे डिज़ाइंस हो रही हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें। साथ में इलेक्ट्रिसिटी के बेस्ड हम हमारी इकोनॉमी को आगे बूस्ट करना चाह रहे हैं ना, तो उसके लिए ये ऑप्शंस अच्छे हैं। ओके, आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट न्यूज़ है, पीयूष गोयल जो हमारे कॉमर्स मिनिस्टर हैं, उन्होंने ये कहा है कि हमें हमारी जो बड़ी कंपनियां उनको नेशनलिस्टिक रोल प्ले करना चाहिए और एमएसएमईज को, स्टार्टअप्स को बचाने की ज़रूरत है। तो बेसिकली इनका एक अपील है कि क्यों ना बड़े बिजनेस ग्रुप्स हैं वो मिलकर के एक हज़ार दस हज़ार करोड़ रुपए का एक कॉर्पस तैयार करें, एक फंड तैयार करें, जिससे कि हमारे जो स्टार्टअप्स हैं उनको बचाया जा सके। नहीं तो क्या होता है कि फॉरेन इन्वेस्टर्स आते हैं और सस्ते में उन स्टार्टअप्स को टेक ओवर कर लेते हैं। इसका बेस्ट एग्जांपल मैं आपको बताऊं तो वो है फ्लिपकार्ट, जो आज ऑन कौन कर रहा है, कौन है मेन ऑनर उसका, मतलब ज़्यादा शेयर्स किसके हैं, वॉलमार्ट के, ठीक है। तो बोले इस चीज़ को हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि इंडिया के यूथ की एनर्जी फिर वो दूसरी कंपनीज जो फॉरेन कंपनीज है वो ले जाती है। तो क्यों ना आप यहाँ पर मिलकर के बड़ी कंपनियाँ, बोला अंबानीज, अडानीज, टाटाज, बिरलास, ये मिलकर के क्यों थोड़ा थोड़ा फंड निकाल करके, कोई 200 करोड़, कोई 300 करोड़, कोई 50 करोड़ ऐसे निकाल करके 10,000 करोड़ रुपए का एक फंड तैयार कर लो। इससे स्टार्टअप्स को प्रोटेक्शन मिलेगी और एनकरेजमेंट भी मिलेगा हमारे इंडिया में। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट हम आ गए हैं पी चिदम्बरम जी का जो ओपिनियन है उसके बारे में, अक्रॉस the आइल। इसमें देखो spare the spare a thought for the economy, economy के लिए थोड़ा सोच समझ करके आगे बढ़ो। वैसे तो देखो आज सेवेंटी फिफ्थ ईयर ऑफ इंडिपेंडेंस आज से शुरू हो चुका है, ठीक है। 2022 तक हम पिछहत्तर साल, पिछहत्तरवां साल ही सेलिब्रेट करते रहेंगे।
ट्वेंटियथ सेंचुरी के टाइम पे हमारी इकोनॉमी जिस तरीके से प्रोग्रेस कर रही थी या जो स्टैंड था हमारी इकोनॉमी का, वो आज भी कुछ ऐसे पार्ट्स है जहाँ पर देख सकते हो, जैसे यूपी के कुछ पार्ट्स, बिहार, उड़ीसा और नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स के कुछ पार्ट्स में आप जाकर के देखोगे ना तो पता पड़ेगा कि हमारी इकोनॉमी कैसे थी। ठीक है, ये तो चलो ठीक है कि जब एलपीजी पॉलिसी अडॉप्ट हुई, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, हमारी इकोनॉमी ओपन हुई, तो उसके बाद से हमारी जीडीपी जो है वो लगभग लगभग उस टाइम पे जो हिंदू रेट ऑफ ग्रोथ हुआ करती थी उससे चार गुना तक ग्रोथ रजिस्टर कर पाई है। पर सवाल यह है कि आज जीडीपी की अगर बात करें तो लगभग 145.69 लाख करोड़ की अभी बताई जा रही है, जो पेंडेमिक से पहले थी। पर इस सिचुएशन में अभी जो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई है उसको देखें तो वहां पर एक तो इंडिया की ग्रोथ रेट क्या रहने वाली है और एक इन्फ्लेशन, बोले इन दोनों की ट्रेजेक्ट्री को अगर देखें और इसमें जो कैलकुलेशन की गई है मॉनेटरी पॉलिसी के स्टेटमेंट में जो आउटकम निकला है 6 अगस्त 2021 की जो लेटेस्ट अभी बाई मंथली मीटिंग की आ, मीटिंग हुई है। वैसे तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में आज ही अंकित सर ने एक वीडियो डाला है, आप देख सकते हो, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का, अगर आपको पता नहीं है ज़्यादा तो वो ज़रूर देखना वीडियो आप, ठीक है। या फिर आपको मैं यहाँ पर इसी टाइम पे आई बटन में आ जाएगा, एक सेकंड देखिए आप, तो आई बटन में लिंक आ गया है, वो आप देख सकते हो, ठीक है। तो ऐसे में ये बताया जा रहा है कि सबसे पहली जो चीज़ है वो ये मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की आई अभी मीटिंग हुई है, तो मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट में एक तो ग्रोथ रेट को बड़ा ओवर एस्टिमेट किया जाता है। आरबीआई पहले भी ये गलती करता रहा है, बोला अभी भी यही गलती करता चला जा रहा है। इसके लिए बता रहे हैं कि आप एक चीज़ नोटिस करो यहाँ पर कि ग्रोथ रेट को ट्रेजेक्ट्री कितनी बताई है इस साल का 2021-22 की ट्रेजेक्ट्री ये है कि 21.4% की ग्रोथ रेट तो क्वार्टर वन में रहेगी, फिर 7.3, फिर 6.3, फिर 6.1, तो डिक्लाइन तो दिख ही रहा है, पर इस डिक्लाइन के अंदर भी मॉडरेट डिक्लाइन दिखाई दे रहा है, जबकि रियल सेंस में अभी इकोनॉमी बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना कर रही है। एक जो हम वी शेप रिकवरी की बात करते हैं ना, बोला वो रिकवरी हमें अच्छी नहीं मिलेगी। अब आपको एक सवाल आ रहा होगा कि 21.4% क्वार्टर वन में क्यों, क्योंकि इसके पीछे वजह क्या है, बेस इफेक्ट। क्योंकि 2020-21 का जो क्वार्टर वन था ना, पिछले साल का क्वार्टर वन, जिस टाइम पे हमारे लॉकडाउन लगा था, उस टाइम हमारी economy minus twenty four point four, twenty four point four percent से ग्रो की थी। माइनस का मतलब हो गया डिक्लाइन कर गई थी, ओके। फिर बात आ जाती है इन्फ्लेशन की, तो मतलब वी शेप रिकवरी की बात हम कर रहे हैं, वो चांसेस बहुत कम है। दूसरा इन्फ्लेशन और अनएम्प्लॉयमेंट। इन्फ्लेशन की ट्रेजेक्ट्री की अगर बात करें तो सीधा सीधा क्या बताया है कि 6.3 से लेकर के 5.8% तक अलग अलग क्वार्टर्स में 2021-22 का जो सेशन है इसमें दिखेगा। पर इसके पीछे सवाल ये है कि आप यहाँ पर देखो, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा मॉनेटरी पॉलिसी को टारगेट दिया हुआ है फोर प्लस माइनस टू परसेंट का, उससे तो आप ज़्यादा वेरिएशन नहीं लेकर के आ रहे हैं ना। फिर भी आप देखो कि आपने इतना कम किया है ना, उसमें भी डाउट है, इन्फ्लेशन अभी भी बनी रहेगी। एक तो क्या है, food inflation, fuel inflation, fuel inflation तो डबल डिजिट में चल रही है अभी। इसके अलावा जो ईएमई करेंसी है, ईएमई करेंसीज का मतलब आप जानते होंगे, नहीं जानते तो मैं बताता हूँ, इमर्जिंग मार्केट इकोनॉमीज, जो भी इंडिया जैसी इकोनॉमीज है ना, उनकी करेंसीज की वैल्यू वो देखो लगातार डेप्रिशिएट हो रही है। रुपया देखो कितना नीचे गिर चुका है। तो जो इमर्जिंग मार्केट इकोनॉमीज की करेंसीज हैं वो भी डिवैल्यूएट हो रही है, डेप्रिशिएट हो रही हैं, तो उसका असर भी तो पड़ेगा ना हमारे यहाँ पर, क्योंकि इंडिया भी तो एक इमर्जिंग मार्केट ही है। ये चलो ठीक है कि जो डेवलप्ड कंट्रीज हैं उनकी इकोनॉमी थोड़ा सा राइज दिखा रही है, पर बोलो वहाँ पर भी एक क्वेश्चन मार्क है, क्या कि बोला तो ये जाता है कि इंडिया से एक्सपोर्ट अब राइज होगा, क्योंकि ग्लोबल इकोनॉमी जैसे जैसे राइज करेगी वैसे वैसे इंटरनेशनल मार्केट में कमोडिटीज़ की डिमांड बढ़ेगी और उसके हिसाब से इंडिया से प्रोडक्ट एक्सपोर्ट होंगे तो फ़ायदा मिलेगा इंडियन इकोनॉमी का। पर सवाल यह है कि इंटरनेशनल मार्केट की अगर बात करें, डेवलप्ड कंट्रीज़ में भी पैसा मार्केट में अच्छा खासा घूम रहा है, तो वहाँ पर भी इन्फ्लेशन का डर है, और इन्फ्लेशन अगर राइज होगा तो देखो फिर बाद में डेवलप्ड कंट्रीज़ भी अपनी मॉनेटरी पॉलिसी को क्या करेंगे, टाइट करेंगे, और टाइट करेंगे तो फिर मार्केट से जो डॉलर्स हैं, यूरोज हैं, जिनको हम फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व में रखते हैं, उनकी क्वांटिटी कम होगी, क्वांटिटी कम हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, लोगों के हाथों में पैसा कम होगा तो डिमांड क्या होगी, कम। तो ये चिंता की बात है। दूसरी चीज़ ये बताई जाती है कि ओवरऑल अगर देखा जाए कि इग्नोरेंस बहुत ज़्यादा है अभी, इसके पीछे वजह कि बोला अनएम्प्लॉयमेंट रेट आप एक तरफ बोलते हो कि बहुत कम हो चुकी है, पर अभी जो सी एम आई ई का डेटा आया है अगस्त 12 2021 को, जिसमें 30 दिन की अगर बात करें तो एवरेज अर्बन अनएम्प्लॉयमेंट रेट है ना, वो चल रही है 8.79% और rural urban rural unemployment rate कितनी चल रही है करंट, 6.86%, जो कि कम नहीं है अपने आप में। दूसरी तरफ गांव में जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट आपको कम दिख रही है ना, ये कैजुअल जॉब्स की वजह से है। That means लोगों ने अपने छोटे मोटे धंधे शुरू कर लिए, जो पहले शहरों में रेगुलर सैलरीड जॉब लिया करते थे, उसके खो जाने के चलते गाँव में चले गए और अपने छोटे मोटे धंधे करने उन्होंने शुरू कर दिए। तो ऐसे में इकोनॉमी में अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी कम नहीं है। सवाल यह आ जाता है कि गवर्नमेंट तो अपनी तरफ से बड़ी अफर्मेटिव स्टेटमेंट दे रही है कि हम फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन करने वाले हैं, 20 फ्री ट्रेड एग्रीमेंट बातचीत हो रही है, जिनमें 6 तो बहुत जल्दी होने वाले हैं, और उसमें भी यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स के साथ में तो बहुत जल्दी होगा। पर सवाल ये आता है कि इतना जल्दी होना था तो अभी तक क्यों नहीं हुआ? फिर देखो बात ये आ जाती है कि अभी लोगों की, अभी इन्फ्लेशन आपकी ज़्यादा है जबकि डिमांड इतनी ज़्यादा है ही नहीं। तो आप सोचो कि डिमांड जब लोगों की बढ़नी शुरू होगी तब तो इन्फ्लेशन इसका मतलब आकाश में उड़ेगी।
फ्लाइट लेगी एकदम से। तो इस चीज़ को कंट्रोल करने के लिए सबसे पहली चीज़ जो हमेशा सजेस्ट की जा रही है वो ये कि आप जो टैक्स लगाते हो ना, वो भी इनडायरेक्ट टैक्स, उसको कम करो, जिससे फ्यूल थोड़ा सस्ता हो। और फ्यूल सस्ता होगा तो देखो फ्यूल का सारा असर हमेशा हेडलाइन इन्फ्लेशन पे आता है, ठीक है। हेडलाइन इन्फ्लेशन कौन सी होती है? ओवरऑल इन्फ्लेशन, जिसमें फूड और फ्यूल दोनों को कंसिडर किया जाता है। और अगर फूड और फ्यूल को आपने निकाल दिया हेडलाइन इन्फ्लेशन में से, तब बच जाएगी आपके पास में कोर इन्फ्लेशन। तो ऐसे में पेट्रोल, डीजल या क्रूड ऑयल की प्राइसेस को हमें रेगुलेट करने की ज़रूरत है और जो इनडायरेक्ट टैक्सेस हैं उनको रिड्यूस करने की ज़रूरत है, नहीं तो गरीब को ज़्यादा मार होती चली जाएगी, ठीक है। यही चीज़ इस article में पूरे में बताई हुई है। आगे चलते हैं। वर्ल्ड पेज पे अगर देखें तो देखो अफगानिस्तान में तालिबान लगातार पावर कैप्चर करता चला जा रहा है, ठीक है। मज़ारी शरीफ ये काबुल के बिल्कुल क्लोजेस्ट सिटी है, यहाँ पर भी कंट्रोल हो चुका है। साथ में चाइना भी इस चीज़ को लेकर के बड़ी चिंता में है। तो चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वेंग यी, ये देखो अभी जो तालिबान के लीडर हैं जिसका नाम है यहाँ पर आप देखो मुल्ला अब्दुल गनी बारादार, इसके साथ में अभी मीटिंग हुई है। तो आप देखो चाइना किस चीज़ के लिए चिंता कर रहा है, क्योंकि अफगानिस्तान की बॉर्डर जो चाइना से शेयर होती है सिंजियान प्रोविंस की, और वहाँ पर उइगुर मुस्लिम्स रहते हैं, बोलो उनके अंदर कहीं पे ये जो ऑब्जेक्शन वाली बात है ये राइज ना हो जाए, नहीं तो चाइना की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। हेती, ये देखो कैरेबियन आइलैंड है, एक कैरेबियन कंट्री है, वहाँ पर 7.2 मैग्नीट्यूड का अर्थक्वेक आया है। तो आपके लिए छोटा सा टास्क है कि आप अर्थक्वेक से संबंधित जो भी डिटेल्स हैं वो एनसीईआरटी की जो इलेवेंथ वाली बुक है ना, fundamental principles of physical geography, वो आप जरूर देखोगे, ठीक है, अर्थक्वेक के बारे में। फिर बात यह आ जाती है कि अफगानिस्तान की मिलिट्री क्यों फेल हो रही है, तो इसके पीछे दो तीन रीज़न है। पहला रीज़न तो क्या है कि जैसे ही यूएसए ने अपना विड्रॉ करने का अनाउंसमेंट किया ना, उसी टाइम पर अफगानिस्तान के जो अलग अलग एथनिक ग्रुप्स हैं उन्हों उनके अंदर डर होने लग गया, और वो उन्हीं ग्रुप्स के लोग थे उस मिलिट्री में पार्टिसिपेट करने वाले, तो मिलिट्री में हो गए ब्रेक्स, टूट गई मिलिट्री, ठीक है। दूसरा, बहुत ज़्यादा करप्शन होना, एक ओवर एस्टिमेशन कि अफगानिस्तान की सरकार ने जितने किताब में, जितने अपनी बुक में पर्सनल्स की काउंटिंग बताई है ना, उससे बहुत कम पर्सनल्स हैं वहाँ पर मिलिट्री के अंदर। तो करप्शन, अंडर एस्टिमेशन मतलब ओवर एस्टिमेशन, और साथ में यहाँ पर ये यूएसए का विड्रोवल, इसके चलते ही अफगानिस्तान की मिलिट्री बिल्कुल क्रम्बल हो गई, बिल्कुल ही अभी आप तालिबान के सामने बिल्कुल हार रही है। अब आप हाल देखो कि तालिबान की ये अफगानिस्तानी मिलिट्री तालिबान के सामने लड़ाई भी कर रही है ना, तो वहाँ से ही अफगानिस्तान मिलिट्री के पर्सनल भाग रहे हैं और पीछे अपने हथियार भी छोड़ते चले जा रहे हैं और अन्य हथियारों का यूज़ कर रहा है तालिबान लगातार, ठीक है। तो ये चीज़ आप देख सकते हो। इसके अलावा स्पोर्ट्स पेज पे आप देख सकते हो शैली सिंह, ये लॉन्ग जंपर है, ठीक है, ये वर्ल्ड अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप में पार्टिसिपेट करने जा रही हैं। तो इनका ये कहना है कि नीरज चोपड़ा ने जैसे ही गोल्ड जीता ना तो मेरा कॉन्फिडेंस और बढ़ गया। बाकी तो देखेंगे जीतेंगी तब पता पड़ेगा। अनु कुमार, ये देखो एथलीट हैं, इनके इंजरी थी, इंजरी से रिकवर होकर के फिर से आ रहे हैं। जूनियर एशिया, एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप में इन, इन, इन्होंने गोल्ड जीता था 2018 में। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हो कि प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद जी ने अभी जो मेडलिस्ट थे उनको अपने यहाँ पर हाउस पे बुलाया और उनको आ, मतलब एक तरीके से कंग्रेचुलेट किया गया है, ठीक है। फिर एक छोटी सी न्यूज़ है, that is Syed Mushtaq T twenty, Ranji trophy और एक मुद्दा हो रहा है that is Vijay Hazare trophy. तो सैयद मुश्ताक ट्रॉफी तो होती है देखो टी ट्वेंटी मैचेस के लिए, रणजी होती है टेस्ट मैचेस के लिए और विजय हजारे ट्रॉफी होती है वनडे के लिए। ये सारी की सारी जो टूर्नामेंट्स है ना ये क्रिकेट से एसोसिएटेड है, ये आप ध्यान रखोगे। इस चीज़ के लिए हम यहाँ पर आए थे, ठीक है। बाकी तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अभी बैड जो बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन है ना, उन्होंने सैटरडे को मतलब अब अगले मंथ होने वाली ताइपे में होने वाली जो world tour super thirty super open world tour super three hundred competition करवाना चाह रहे थे वो, है ना, तो वो ताइपे में होने वाला था, तो वो कैंसिल कर दिया गया है। की वजह कोविड नाइन्टीन के चलते जो कॉम्प्लिकेशन है। अब सिंपल सा मैं इस यहाँ पे हमने क्यों पढ़ा वो ये है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के बारे में आप एक बार पढ़ लेना। अगर आप जो भी स्टेट पीएससी है उनके लिए प्रिपेयर कर रहे हो ना तो वहाँ पर सीधे क्वेश्चन आ जाता है, मेंस में पूछा जा सकता है ये इससे संबंधित, write a short note on badminton world federation, इसके बारे में आप जरूर पढ़ोगे, ठीक है। चलिए, और तो बाकी हमारा राजस्थान वाला सेगमेंट है, एक बार उस पर नज़र डालते हैं। प्रेसिडेंट पुलिस मेडल दो जनों को मिला है राजस्थान से, देख लेते हैं। प्रेसिडेंट पुलिस मेडल तो दो पुलिस ऑफिसर्स को मिला है और पुलिस मेडल्स हैं वो उन्नीस पुलिस ऑफिसर्स को मिले हैं। तो जो प्रेसिडेंट्स पुलिस मेडल है ना वो तो मिले हैं किस किस को, एडिशनल डायरेक्टर जनरल, ठीक है, एटीएस एसओजी अशोक कुमार राठौड़ को, और दूसरे इंडिविजुअल है एडीजी विजिलेंस बीजू जॉर्ज जोसेफ को, ठीक है। तो ये नाम आप जरूर याद रखोगे, प्रेसिडेंट्स पुलिस मेडल। और 19 पुलिस ऑफिसर्स को जिनको पुलिस मेडल मिले हैं उनके नाम यहाँ पर दिए हुए हैं, उनको आप एक बार नज़र ज़रूर मारो। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ये देखिए आप यहाँ पे आराम से। तो जो मेन मेन न्यूज़ थी वो हमने Discuss कर लिया इस वीडियो में, इतना ही था। Thank you very much.